नमस्कार आप देख रहे हैं परमार्थावाज कुरोना जैसी महमारी एक ऐसी बीमारी है जिसका इलाज नहीं मिल रहा केंद्वा प्रदेश सरकार लोगों की हर प्रकार से मदव करने के लिए 24 घंटे तयार है उसके बाब जूद भी संडवा ग्राम सभा में सरकारी गल्ले का दुकानदार अपनी काला बाजारी से बाज नहीं आ रहा है लोगों को रासन नहीं मिल रहा देश में इस महमारी को देखते हुए ग्रामेड अंचल में भी लोग एक दूसरी की मदद कर रहा है लेकिन संडवा की कोटेदार की मरमानी तो देखा जाया आए सुनते हैं ग्रामेडो से उनकी समस्याओं के बारे में विरोचीफ ग्यानचंदर के साथ परवेज हमत अच्छा आप लोग की समस्याओं लेकर यहां पर खड़े हैं और ग्राम परधान से किस बीसे में चर्चा कर रहे हैं जो है गल्ला अभी तक जो है अगले महिना का बाटा है इस महिने में अभी गल्ला नहीं दिया है है मतलब आप जो भी इतने लोग हैं सारे लोगों को फो कोट्रदार नहीं दिया है अगल्य मांतिव द्यार है आपको गल्ला नहीं बाटे रहेंगे, तो बाटेंगे, तो अब आथ तारीक है, बसका इंबट रहा है, हम लोग गय तो बोलें, कि साथ अनुग जिए उसके बाद गल्ले खतम, उनके पास अनुग चलिया है, आपको क्या नाम भाइब आपको गल्ला नहीं मिला इसमें, मैं सर कोड़ेदार महुदे क्या कह रहें हैं? कह रहें हैं, गल्ला हाई नहीं तहा देंगे हैं, हम को गल्ला नहीं मिला इसकी पहली तारीक में, और अमाई लोगों ने इस संबंध में इसी उच्छ अदिकारी से कोई सिकायद की लिखी था? इस्टियम साहब ने क्या स्वासन दिया आप लोगों को वोला गल्ला पहले तारी के बाटा जाए मुहमद दानिस का ट्रांसपोर्ट राफ्ट का असका होई यह गंद्या बढ़ रहा है वोपेदार क्या काला बादारी करते हैं इस समस्था को लेकर जो ग्रामीर आपके साथ इकठा है और यह कोरोना जैसा लागडाउन महामारी पूरा बिस इस दंस से जहल रहा है और आपके गाहों के रहने वाले लोग इतना कोटे दार के खिलाब रोसित हैं और आप इस समन में क्या कहना चाहेंगे पूरे महिना को गल्ला इदर ख़तम किया ने गल्ला दे रहे हैं और घर पर रुख रहे हैं पुब्लिक जात है तो उल्टा सीधा उड़त या उपना पॉल-बाल के ओगर आजो लोग गें अब उनके वगां गल्ले नहीं है पिछले मां में गल्ला बटा था मार्च में गल्ला इमान गल्ला नहीं मिल्टा.